गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, एक बार फिर से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप लोगों का स्वागत है। पिछले लेक्चर में हम लोग मार्कोवनिकोव रूल को पढ़े थे और आज जिस टॉपिक को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, जिस रिएक्शन को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, उस रिएक्शन का नाम है anti Markovnikov rule. Anti Markovnikov rule क्या होता है, आज हम लोग इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। पूरे तरीका से रिएक्शन को देखेंगे और कई एग्जाम्पल को भी लेंगे। सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि एंटी मार्कोव एंटी मार्कोवनिकोव को जिस साइंटिस्ट के द्वारा बताया गया उस साइंटिस्ट का नाम है खरास। उस साइंटिस्ट का नाम क्या है? खरास। तो इसी को हम लोग Kharasch rule भी कहते हैं। और ये जो रिएक्शन होता है ये Peroxide के प्रेजेंस में होता है। किसके प्रेजेंस में? Peroxide के प्रेजेंस में। तो इसी कारण से इसको Peroxide Effect भी कहते हैं। तो इस क्वेश्चन को एग्जाम में तीन तरीका से पूछ सकता है। एक पूछ सकता है कि Anti Markovnikov Rule किसे कहते हैं, दूसरा बात ये पूछ सकता है कि Kharasch rule किसे कहते हैं, और तीसरा बात ये पूछ सकता है कि Peroxide Effect किसे कहते हैं। अब इस रिएक्शन को स्टार्ट करने से पहले आप लोग ये जान लीजिए कि बिना Peroxide को समझे इस रिएक्शन को डिटेल में पढ़ना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो हम लोग इस रिएक्शन को दो मिनट के बाद स्टार्ट करेंगे। पहले हम लोग ये सीखते हैं कि Peroxide किसे कहते हैं। तो सबसे पहले आप लोग ये जानिए कि ऑक्सीजन का तीन टाइप होता है। ऑक्सीजन जो होता है, ये जो ऑक्साइड है, ये ऑक्साइड हम लोग ऑक्सीजन को ही कहते हैं। तो ऑक्सीजन का जो कंपाउंड फॉर्मेशन करता है वो तीन टाइप का होता है। एक हम लोग बोलते हैं उसको नॉर्मल ऑक्साइड, एक हम लोग बोलते हैं उसको Peroxide, और एक हम लोग बोलते हैं Superoxide. तो हम लोग इस टॉपिक में जिसको डिटेल में जानेंगे वो होगा हम लोग का Peroxide. तो चलिए शुरू करते हैं। ये हम लोग का Peroxide. तो Peroxide कहते किसको हैं? तो Peroxide हम लोग उसको बोलते हैं जिसमें ऑक्सीजन का एक बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ ही बॉन्ड बना रहा हो। ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है, दो बॉन्ड बनाता है तो एक बॉन्ड जो है वो किसी अदर एलिमेंट अदर एटम के साथ होना चाहिए, लेकिन उसका एक बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ ही लिंक होना चाहिए। तो वैसा ऑक्सीजन जिसका एक बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ हो और दूसरा बॉन्ड किसी अदर एलिमेंट के साथ हो, तो वैसे कंडीशन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं Peroxide. अच्छा, Peroxide के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें ऑक्सीजन का जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है वो माइनस वन होता है। ऑक्सीडेशन नंबर को ही हम लोग चार्ज कहते हैं और ऑक्सीडेशन नंबर के बारे में हम लोग क्लास अलेवंथ में डिटेल में पढ़ चुके हैं ऑक्सीडेशन रिडक्शन चैप्टर में, जहां ऑक्सीडेशन नंबर क्या होता है, ऑक्सीडेशन नंबर कैसे फाइंड किया जाता है, या फिर किसी भी केमिकल रिएक्शन को बैलेंस कैसे करते हैं। तो वहां पर हम लोग Peroxide के बारे में पढ़े थे, लेकिन यहाँ पर यूज है इसलिए इसको एक बार फिर से समझ लीजिए। पहले ये जान लीजिए कि ऑक्सीजन अगर ऑक्सीजन के साथ बॉन्डेड हो तो इसी को हम लोग Peroxide कहते हैं, और ऐसे कंडीशन में ऑक्सीजन पर जो चार्ज होता है वो याद रखना है कि माइनस वन होता है। वो क्या होता है? माइनस वन। तो अगर ये कंडीशन है तो याद रखना है कि इसी को हम लोग Peroxide कहते हैं। अभी हम आप लोग को बताए थे कि ये जो ऑक्सीजन है, ये जो ऑक्सीजन है इसका तीन टाइप होता है, तीन टाइप का कंपाउंड फॉर्मेशन करता है ऑक्सीजन। इसका जो पहला टाइप है इसका नाम है normal oxide. Normal oxide, normal oxide उसको बोलते हैं जिसमें ऑक्सीजन का जो चार्ज हो वो माइनस टू हो। दूसरे टाइप का नाम है Peroxide. क्या नाम है? Peroxide. अब Peroxide हम लोग उसको बोलते हैं जिसमें ऑक्सीजन का जो चार्ज हो वो माइनस वन हो। और तीसरा जो टाइप है वो हम लोग के लिए है Superoxide. Superoxide. और Superoxide उसको बोलते हैं जिसमें ऑक्सीजन का जो ऑक्सीडेशन नंबर हो वो माइनस हाफ हो। तो याद रखना है कि Superoxide में माइनस हाफ होता है, Peroxide में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस वन होता है और नॉर्मल ऑक्साइड में ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू होता है। तो ऑक्सीजन तीन टाइप का होता है, तीन टाइप का कंपाउंड फॉर्मेशन करता है, लेकिन ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो यूज है वो केवल किसका यूज है, वो केवल यूज है Peroxide का। थोड़ा बहुत इसके बारे में भी जान लेते हैं। नॉर्मल ऑक्साइड का एक एग्जाम्पल हम लोग सबसे सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं एच टू ओ। तो एच टू ओ हम लोग बोलते हैं क्या, हाइड्रोजन ऑक्साइड। तो इसको हम लोग Peroxide नहीं बोलते हैं, इसको हम लोग हाइड्रोजन ऑक्साइड बोलते हैं। लेकिन अगर हम लोग बोलते हैं एच टू ओ टू, तो एच टू ओ टू भी कंपाउंड है और इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोजन Peroxide. अगर इसको हाइड्रोजन ऑक्साइड बोलेंगे तो गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा, तो इसको ज़रा डिटेल में देखिए। दुनिया जानता है कि हाइड्रोजन जो है वो एक बॉन्ड बनाता है। हाइड्रोजन कितना बॉन्ड बनाता है, एक बॉन्ड, और ऑक्सीजन बनाता है दो बॉन्ड। तो यहाँ पर देखो हाइड्रोजन एक बॉन्ड बना रहा है और ऑक्सीजन दो बॉन्ड बना रहा है। अब ये ऑक्सीजन का दो बॉन्ड तो हो गया, इस ऑक्सीजन का भी दो बॉन्ड हो गया, लेकिन ये ऑक्सीजन इस ऑक्सीजन के साथ एक बॉन्ड बना लिया। तो अगर ऑक्सीजन का एक बॉन्ड एक ऑक्सीजन के साथ लिंकेज हो तो ऐसे ऑक्सीजन पर चार्ज माइनस वन होता है और इसी को हम लोग Peroxide कहते हैं। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Peroxide. तो ये जो कंपाउंड है, ये कंपाउंड है, ये कंपाउंड है हम लोग का एच टू ओ टू। ये जो पूरा कंपाउंड है वो क्या है, एच टू ओ टू। तो इसका अगर नाम पूछा जाएगा तो नाम बोलना है हाइड्रोजन Peroxide. इसका नाम क्या बताना है, हाइड्रोजन Peroxide. इसको भी और डिटेल में देखते हैं। एक एग्जांपल जरा Superoxide में लेते हैं, इसका यूज नहीं है, बस हम नॉलेज के लिए आपको बता रहे हैं क्योंकि अलेवंथ में हम लोग पढ़ चुके हैं। Superoxide, Superoxide किसको बोलेंगे, तो इसका एग्जाम्पल है के ओ टू। के ओ टू में सपोज कीजिए कि हमको ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करने दे दिया, तो अगर ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है तो पोटासियम तो पहले ग्रुप का है और हम लोग को पता है कि पहले ग्रुप का हर एलिमेंट का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस वन होता है। अब यहाँ पर ऑक्सीजन दो गो है, तो एक ऑक्सीजन को हम लोग एक्स मान लेंगे, तो दो ऑक्सीजन के लिए यहाँ पर हम लोग के पास टू एक्स आ जाएगा, इक्वल टू जीरो आ जाएगा। तो ये प्लस में उधर जाके माइनस में हो जाएगा और ये मल्टीप्लाई में इधर जाके डिवाइड में आ जाएगा। तो बताइए x इक्वल टू क्या आएगा, x इक्वल टू आ जाएगा माइनस एक बटे दो। तो ऑक्सी x किसको कंसीडर किए थे, x किसको माने थे, ऑक्सीजन को। तो यहाँ ऑक्सीजन का चार्ज निकल गया, ऑक्सीजन का यहाँ पे चार्ज निकल गया माइनस एक बटे दो। तो इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा पोटासियम Superoxide. तो याद रखना है कि के ओ टू में ऑक्सीजन का चार्ज माइनस टू है, तो इसको ऑक्साइड नहीं बोलेंगे, इसको Peroxide भी नहीं बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे, Superoxide. तो के ओ टू का नाम होगा potassium super oxide, H two O two का नाम होगा हाइड्रोजन Peroxide और एच टू ओ का नाम होगा हाइड्रोजन ऑक्साइड। पर हम लोग को टॉपिक में नॉर्मल ऑक्साइड और Superoxide का यहाँ पर यूज नहीं है, यहाँ पर यूज किसका है, Peroxide. क्यों यूज है, क्योंकि इसी के प्रेजेंस में ये एंटी मार्कोनिफ का रिएक्शन चलेगा। तो इसका और एक एग्जाम्पल लेते हैं जो एनसीईआरटी बुक का एग्जाम्पल है। चलिए एग्जाम्पल है जिसका नाम है benzoyl peroxide. Benzoyl, benzoyl peroxide reaction में ये बार बार लिखा रहेगा, तो पहले इसका फार्मूला जान लीजिए। इसका फार्मूला है C six H five C O, इसका होल ट्वाइस, और यहाँ पर है ओ टू। ये है, इसका नाम है बेंजोइल। बेंजोइल नाम बेंजीन से आया हुआ है, तो आप लोग को पता है कि बेंजीन का फार्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स, वहाँ से एक हाइड्रोजन निकल गया है। तो हम इसका नाम बताए थे आप लोग को फिनाइल, या इसका नाम बताए थे बेंजाइल। तो ध्यान रखना है कि इसका नाम है बेंजोइल Peroxide. तो इस पूरे कंपाउंड का अगर बार स्ट्रक्चर देख लेते हैं हम लोग। स्ट्रक्चर में आप लोग ये जानिए कि सी सिक्स एच फाइव, इससे बेंजीन से एक हाइड्रोजन निकला तो एक बॉन्ड खाली हो गया, यहाँ पर सी ओ दो बार है तो ये सी डबल बॉन्ड ओ। अब इसी चीज़ को दो बार लिखना है, लेकिन बीच में दो ऑक्सीजन आपस में लिंक है, और यही टर्म जो है उसको एक बार इधर भी लिखना है। यहाँ पर आ जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और ये हो जाएगा सी सिक्स एच फाइव। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है। अब बताइए कि इस पूरे स्ट्रक्चर में चार जगह ऑक्सीजन है, लेकिन ये ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से कार्बन से लिंक है, जाते ये नॉर्मल ऑक्साइड है, ये नॉर्मल ऑक्साइड है, लेकिन ये ऑक्सीजन एक बॉन्ड इसके साथ बना लिया तो इस ऑक्सीजन का चार्ज हो गया माइनस वन। तो ध्यान रखना है कि इस पूरे कंपाउंड का क्या बोलते हैं, इस पूरे कंपाउंड को बोलते हैं बेंजोइल Peroxide. तो बेंजोइल Peroxide के बारे में आप लोग समझे। अच्छा, इसके जगह पर हम लोग स्ट्रक्चर बेंजीन का भी बना सकते थे। किसका स्ट्रक्चर बना सकते थे, बेंजीन का। याद रखना है कि इसी जगह पर अगर आप बेंजीन का भी स्ट्रक्चर बना दीजिएगा तो भी सही है। क्यों? क्योंकि बेंजीन से जब एक हाइड्रोजन रिप्लेस होता है, एक हाइड्रोजन हटता है, तभी उसका फार्मूला होता है। तो इसका फार्मूला क्या है, इसी का फार्मूला है सी सिक्स और एच फाइव। तो फिलहाल इसके बारे में डिटेल में आप लोग मत जानिए, ध्यान रखिए कि रिएक्शन के ऊपर ये लिखा रहेगा, तो ये लिखा रहेगा तो समझना है वहाँ पे मार्कोवनिकोव रूल नहीं लगेगा, वहाँ पे Anti Markovnikov Rule लगेगा। अब इसमें एंटी क्यों लगेगा, एंटी इसलिए क्योंकि ये उसका उल्टा होगा। पिछले लेक्चर में जो पढ़े थे वो मार्को, मार्कोवनिकोव रूल अगर आप नहीं देखें तो पहले उसको देख लें ताकि ये और अच्छा से समझ में, समझ में आए। तो पहले आप लोग इसको उतार लीजिए, फिर आगे देखते हैं। लिख लिया आप लोग?
तो अभी हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हैं एंटी मार्कोवनिकोव रूल। इसके बारे में जिस साइंटिस्ट को द्वारा बताया गया उस साइंटिस्ट का नाम क्या है, Kharasch। तो इसी को हम लोग Kharasch rule भी कहेंगे और इसी को हम लोग Peroxide Effect भी कहेंगे। तो जरा समझते हैं कि इसमें होगा क्या। मार्कोवनिकोव में हम लोग ये पढ़े थे कि निगेटिव पार्ट उस कार्बन से जाकर के जुड़ता है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम कम होता है। अब इसका एंटी है तो इसका रूल उलट जाएगा। इसका रूल ये होगा कि निगेटिव पार्ट उस कार्बन से जाकर के जुड़ेगा जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम की संख्या अधिक होगी। जैसे कि एग्जाम्पल से देखिए, सबसे पहला बात तो आपको ये याद रखना है कि ये अनसिमेट्रिकल में लगेगा। अब ये सिमेट्रिकल अनसिमेट्रिकल क्या होता है ये हम पिछले लेक्चर में बता चुके हैं। तो जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पर एक एग्जाम्पल हम लोग के पास में C S three single bond C H, यहाँ पर आ गया डबल बॉन्ड, ये हो गया हम लोग के पास सी एच टू। अब यहाँ पर देखो इस कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है और इस कार्बन के पास सिंगल हाइड्रोजन है, तो ये हम लोग के लिए हो गया अनसिमेट्रिकल। ये हम लोग के लिए क्या हो गया, अनसिमेट्रिकल। अब अनसिमेट्रिकल है, अब हम लोग को इसका रिएक्शन करवाना है। अब इसका रिएक्शन करवाना है एच बी आर के साथ। इसका रिएक्शन किसके साथ करवाना है, एच बी आर के साथ। एच बी आर के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, लेकिन एरो पे लिखा हुआ है Peroxide. अब जैसे एरो पे Peroxide रहेगा, मतलब Peroxide के प्रेजेंस में अगर ये रिएक्शन हो रहा है तो आप समझ जाइए कि इसमें उल्टा रूल लगने वाला है। तो सबसे पहले बताइए इसमें निगेटिव पार्ट कौन है, तो हाइड्रोजन पे प्लस वन आएगा, ब्रोमीन पर माइनस वन आएगा, तो ये हम लोग के लिए निगेटिव पार्ट हो गया। तो रूल ये कहता है कि निगेटिव पार्ट अगर यहाँ का पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा, पाई बॉन्ड टूटेगा तो एक बॉन्ड इस कार्बन का खाली होगा, एक बॉन्ड इस कार्बन, एक बॉन्ड इस कार्बन खाली होगा। तो निगेटिव पार्ट को उस कार्बन के साथ अटैच करना है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम अधिक है। उसमें मार्कोनिफ में क्या हुआ था, उसमें ये हुआ था कि निगेटिव पार्ट को वहाँ अटैच करते थे जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम कम होता था। अब उसका एंटी है तो उसका उल्टा करेंगे, तो यहाँ पर इसमें जो हाइड्रोजन जुड़ना है, तो अगर ये बॉन्ड टूटा, यहाँ पर एक सिग्मा बॉन्ड है और यहाँ पर एक पाई बॉन्ड है, तो अगर ये पाई बॉन्ड टूटा तो हाइड्रोजन कहाँ जुटेगा, तो हाइड्रोजन जुड़ जाएगा इस जगह पर और ये ब्रोमीन जुड़ जाएगा हम लोग का इस जगह पर। तो देखिए रिएक्शन के बाद क्या बनने वाला है। तो अगर ये रिएक्शन हुआ तो ये बना देगा सी एच थ्री, ये हो जाएगा सी एच, ये डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड, हाइड्रोजन यहाँ जुड़ेगा तो सी एच टू हो जाएगा, और ये सी एच टू तो पहले से था ही, इसी में आकर के अटैच हो जाएगा बी आर, तो ये रिएक्शन हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है? अगर सेम रिएक्शन होता, अगर सेम रिएक्शन होता केवल एरो पर, केवल एरो पर वो Peroxide लिखा हुआ नहीं रहता। अगर सोचिए कि ये सेम रिएक्शन एग्जाम में आता और एरो पर ये Peroxide नहीं होता, तो अगर Peroxide नहीं है तो समझो यहाँ पर मार्कोवनिकोव का रूल लगेगा और यहाँ पर Anti Markovnikov का रूल लगा। तो मार्कोव का रूल क्या था कि निगेटिव पार्ट को वहाँ अटैच करना है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम कम है, तो यहाँ पर यहाँ पर जुड़ जाता है इस बार बी आर और ये हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ता। तो अगर ये रिएक्शन होगा तो ये रिएक्शन बनाएगा सी एच थ्री, ये बना देगा सी एच, इसी में आकर अटैच हो जाएगा बी आर और ये सी एच टू से बदल जाएगा सी एच थ्री में। अच्छा, ये दोनों एडिशन है। एडिशन क्यों? क्योंकि पाई बॉन्ड टूट रहा है और ये इसमें आकर के जुड़ रहा है। तो ध्यान रखना है कि ये सब एडिशन में ही है। मार्कोव का रूल और एंटी मार्कोव का रूल ये सब हम लोग को याद रखना है किसमें है, ये सब हम लोग का एडिशन रिएक्शन में ही है। और ये दोनों तभी वैलिड है जब वो अनसिमेट्रिकल हो, जब वो क्या हो, अनसिमेट्रिकल हो। दोनों में डिफरेंस आप लोग को समझ में आया। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देखने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि इसका हम लोग का डेफिनेशन क्या होगा। तो डेफिनेशन कह रहा है कि in the presence of peroxide, याद रखना ये रिएक्शन जो होगा ये Peroxide के प्रेजेंस में होगा, ठीक है। अब कैसा Peroxide होगा, तो उस जगह पे बेंजोइल Peroxide हो सकता है और या फिर एच टू ओ टू भी हो सकता है। तो benzoyl peroxide and light addition of H B R, addition of क्या, एच बी आर. एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग और जान लीजिए, एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग ये जान लीजिए कि एंटी मार्कोनिफ का जो रूल है वो केवल एच बी आर के लिए ही वैलिड है। अगर एच बी आर है तो एंटी मार्कोव का रूल लगेगा, लेकिन याद रखना है कि H F, H C L और एच आई और एच टू ओ, ध्यान रखना है कि ये सब में, ये सब में एंटी मार्कोव रूल नहीं लगता है। तो ध्यान रखना है कि जब भी एंटी मार्कोव का रिएक्शन आएगा तो वो केवल एच बी आर के लिए ही वैलिड होगा। अभी ऐसा क्यों होता है इसको हम लोग लास्ट में देखेंगे। फिलहाल याद रखना है कि एंटी मार्कोव का जो रूल दिखाता है वो केवल कौन दिखाता है, एच बी आर दिखाता है। ये जितना भी रिएक्शन है, अच्छा मार्कोव का बात होगा तो मार्कोनिफ रूल सारा दिखाता है, लेकिन एंटी मार्कोनिफ रूल केवल कौन दिखाता है, एच बी आर दिखाता है। तो एंटी मार्कोनिफ के बारे में दो तीन बात याद रखना है कि एंटी मार्कोनिफ का जो रूल लगता है वो केवल एच बी आर में लगता है। दूसरा बात याद रखना है कि वो अनसिमेट्रिकल होना चाहिए, अनसिमेट्रिकल होना चाहिए। और तीसरा बात यह रखना है कि ये Peroxide प्रेजेंस रहना चाहिए। तो अगर Peroxide प्रेजेंस प्रेजेंट में है रिएक्शन में तो समझ जाना कि ये कंडीशन जो, ये कंडीशन किसका है, ये कंडीशन है एंटी मार्को, anti Markovnikov का ये कंडीशन है। तो ध्यान में रखना है आप लोग को ये बात। तो चलिए अब हम लोग, तो यहाँ पर हम लोग देख लिए कि एडिशन किसका होगा, तो एडिशन होगा एच बी आर का, तो केवल एच बी आर का एडिशन होगा और अनसिमेट्रिकल में होगा। तो अनसिमेट्रिकल एल्कीन में भी हो सकता है और एल्काइन में भी हो सकता है, क्योंकि पाई बॉन्ड इसमें भी है और पाई बॉन्ड इसमें भी है। तो कहता है रूल क्या है, तो कहता है कि negative part, negative part adds, adds मतलब जुड़ेगा, negative parts S to carbon having more number of hydrogen atom, more number of hydrogen atom. तो जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम का संख्या अधिक होगा उसी में जाकर ये निगेटिव पार्ट जुड़ेगा। तो अगर ये कंडीशन है तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं anti Markovnikov rule. तो अगर हम लोग कोई हिंदी मीडियम स्टूडेंट है तो हिंदी मीडियम स्टूडेंट वैसी कार्बनिक अभिक्रिया जिसमें Peroxide की उपस्थिति में असममित, असममित बोलते हैं अनसिमेट्रिकल को, तो असममित एल्कीन या एल्काइन की प्रतिक्रिया एच बी आर किसके साथ होना चाहिए, एच बी आर के साथ, एच बी आर के साथ होती हो और B R minus, B R minus को ही कहते हैं निगेटिव पार्ट, तो निगेटिव पार्ट उस कार्बन से जाकर जुड़ता हो जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम की संख्या अधिक होती हो। हाइड्रोजन एटम की संख्या क्या होती हो, अधिक। तो अगर हाइड्रोजन एटम का संख्या जिस कार्बन के पास अधिक होगा उसी में जाकर के निगेटिव पार्ट मतलब बी आर माइनस आकर के जुड़ेगा। याद रखना है कि इसी रूल को हम लोग एंटी मार्कोनिफ रूल भी कहते हैं, Kharasch rule भी कहते हैं और इसी को हम लोग Peroxide Effect भी कहते हैं। आ रहा है मेरा बात समझ में? तो ध्यान रखना आप लोग को इस बात को। अच्छा, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात क्या याद रखना है कि एंटी मार्कोनिफ का जो रूल है वो केवल बी आर माइनस के लिए ही वैलिड है। किसके लिए वैलिड है? बी आर माइनस. इसके जगह पर C L minus, I minus, F minus है ना, एच टू ओ, ये सब कुछ भी नहीं आ सकता है। केवल केवल क्या आएगा, बी आर माइनस ही आएगा। तो ये हो गया हिंदी मीडियम स्टूडेंट के लिए। और इसके पहले जो हम लोग देखे थे है ना, ये था किसके लिए, इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट के लिए। तो इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट इंग्लिश वाले को उतार लें और हिंदी मीडियम स्टूडेंट जो है वो हिंदी वाले को लिख लें। तो आप लोग फटाफट इसको लिखिए, इसके बाद हम लोग रिएक्शन को देखेंगे। तो अब हम लोग इसके एग्जाम्पल को देखेंगे। यहाँ पर तीन रिएक्शन और लिखा गया है, ठीक है। टोटल हम इसमें नौ रिएक्शन को लिए हुए हैं, एक एक करके सारे रिएक्शन को देखते हैं। आपको पहले क्या करना है कि वीडियो को रोकना और रोक करके पहले खुद से उधर बनाना है कि उधर क्या प्रोडक्ट बनेगा और उसके बाद इससे मैच करना है। सबसे फर्स्ट बात कि एरो पर लिखा हुआ है Peroxide, तो Peroxide लिखा है इसका मतलब इसमें मार्कोवनिकोव नहीं लगेगा, इसमें एंटी मार्कोव का रूल लगेगा। तो एंटी मार्कोव के देखते हैं यहाँ पर कि क्या होने वाला है। तो एंटी मार्कोव का रूल ये कहता है कि सबसे पहला तो रिएक्शन एच बी आर के साथ होना चाहिए। रिएक्शन किसके साथ होना चाहिए, एच बी आर के साथ। तो रिएक्शन में एच बी आर दिया हुआ है, एरो पे Peroxide है, तो आप कंफर्म हो जाइए कि इसमें जो रूल लगेगा वो मार्कोव का नहीं लग करके एंटी मार्कोव का लगेगा। अब एंटी मार्कोव का रूल क्या कहता है कि बी आर माइनस को, ये हम लोग का पॉजिटिव पार्ट है और ये हम लोग का कौन सा पार्ट है, निगेटिव पार्ट है। तो निगेटिव पार्ट को उस कार्बन के साथ अटैच करना है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम सबसे अधिक है। अब लोग क्या करता है कि अधिक होने के चक्कर में यहाँ जोड़ देता है। याद रखना है कि पाई बॉन्ड यहाँ पर है, बॉन्ड ये वाला टूटा, तो ये दोनों कार्बन में कंपेयर करना है। इसको तो देखना है ना, यहाँ तो बॉन्ड ही नहीं टूटा, कार्बन का ऑलरेडी यहाँ पर चार बॉन्ड कंप्लीट है। ये बॉन्ड टूटेगा पाई बॉन्ड, तो एक बॉन्ड इसका खाली होगा और एक बॉन्ड इसका खाली होगा। इस कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है और इस कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है, तो बी आर को कहाँ जोड़ना पड़ेगा, तो इस जगह पर जोड़ना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पर रिएक्शन में क्या बनने वाला है। तो ये हम लोग का प्रोडक्ट बन जाएगा सी एस थ्री, ये हम लोग के पास एक हाइड्रोजन इसमें जुड़ जाएगा, तो ये सी एच से हो जाएगा सी एच टू, ये डबल बॉन्ड से हो जाएगा सिंगल बॉन्ड, और इस जगह पर हम लोग का क्या आ जाएगा, तो इस जगह पर आ जाएगा सी एच टू, और इसी में आकर के अटैच हो जाएगा, इसी में आकर के अटैच हो जाएगा बी आर, इसमें आके क्या अटैच हो जाएगा बी आर। तो आप लोग देखिए सही बना था आप लोग से। अब इसका अगर हम लोग को बोला जाएगा कि आईयूपीएक नेम लिखने के लिए, तो आईयूपीएसी नेम इसका क्या होगा, तो इसका काउंट कर लेंगे वन टू और थ्री। अब तीन नंबर तक गया हुआ है और सबसे पहले नाम हम लोग साइड चेन का लिखते हैं, तो साइड चेन सब्स्टिट्यूएंट जो यहाँ पर है वो कौन है, बी आर है। तो नाम लिखा जाएगा वन ब्रोमो, इसका नाम हो जाएगा वन B R O M O bromo. तीन कार्बन को हम लोग प्रोप पढ़ते हैं, पी आर ओ पी, और सिंगल बॉन्ड के लिए ए एन ई। सिंगल बॉन्ड के लिए क्या आएगा, ए एन ई। अच्छा, एक बात आप लोग और याद रखिएगा कि एंटी मार्कोनिफ में क्या होता है कि जो निगेटिव पार्ट होता है वो एक नंबर कार्बन से जुड़ता है, और मार्कोव में क्या होता है कि निगेटिव पार्ट जो है वो दो नंबर कार्बन से जुड़ता है। तो अगर कभी भी कन्वर्सन में वन ब्रोमो बनाने के लिए बोलेगा तो याद रखना है कि उसमें एंटी मार्कोनिफ का रूल लगाना है, और अगर टू ब्रोमो बनाने के लिए बोलेगा तो याद रखना है कि उसमें मार्कोनिफ का रूल लगेगा। तो वो हम लोग जब कन्वर्सन देखेंगे तो वहाँ पर उसको डिटेल में देखेंगे। फिलहाल आप लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल को देखिए। नेक्स्ट एग्जाम्पल में सबसे पहले देखिए ये अनसिमेट्रिकल है, तो इस कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है, इस कार्बन के पास एक भी हाइड्रोजन है और डबल बॉन्डेड है। इसका मतलब ये है कि ये अनसिमेट्रिकल है। अब इसका भी रिएक्शन एच बी आर के साथ है, तो एंटी मार्कोनिफ का लग रहा है, और Peroxide यहाँ पे लिखा था, यहाँ Peroxide ने लिख के Peroxide का कंपाउंड लिख दिया है। अच्छा, इसमें कुछ गलती है, यहाँ पर याद रखना है कि टू होगा, इस जगह पर क्या होगा, इस जगह पर टू होगा, ध्यान रखना है एच टू, क्योंकि बीच में दो ऑक्सीजन आएगा तब ना माइनस वन माइनस वन आएगा। तो ये फार्मूला है किसका, ये फार्मूला है बेंजोइल Peroxide का। तो बेंजोइल Peroxide, अब इसका रिएक्शन देखो जरा। तो अब निगेटिव पार्ट को वहाँ पर जोड़ना है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम अधिक है, तो ये दोनों कार्बन को नहीं देखना है, यहाँ पे पाई बॉन्ड टूटा है तो इसको देखना है और इसको देखना है। तो इसका मतलब ये ब्रोमो, ये ब्रोमो इससे जुड़ेगा और ये एच जो है वो इससे जुड़ेगा। तो देखो यहाँ पे क्या बनने वाला है, ये बन जाएगा सी एस थ्री, है ना, ये सिंगल बॉन्ड सी, नीचे तो पहले से सी एस थ्री है। अब यहाँ पर हाइड्रोजन आकर के जुड़ेगा, तो इसमें आकर जुड़ गया हाइड्रोजन, ये हम लोग के पास में सी एस टू तो पहले से है और इसी में आकर अटैच हो गया बी आर. अरे आप लोग को बात समझ में, तो प्रोडक्ट में हम लोग का ये बन गया। अब बता सकते हैं आप लोग इसका आईयूपीएक नेम क्या होगा, तो ज़रा देखो आईयूपीएक नेम। सबसे पहले हम लोग को काउंट करना होगा लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, तो एक दो तीन, एक दो तीन, तो किधर से भी जाओ हम लोग का तीन से ज़्यादा नहीं आएगा। और इसमें सबसे सीनियर है ये हेलो फैमिली, तो ये आ जाएगा वन टू और थ्री। अब इसमें दो साइड चेन है, एक साइड चेन मिथाइल है और एक साइड चेन ब्रोमो है। और रूल कहता है अल्फ़ाबेट का कि जो ए बी सी डी में पहले उसका नाम हम लोग पहले लिखते हैं, तो इसका नाम हो जाएगा one bromo, B R O M O, one bromo. उसके बाद है यहाँ पर टू मिथाइल, टू नंबर पर आ गया M E T H Y L, और तीन कार्बन तक यहाँ भी गया हुआ है, तो तीन कार्बन को हम लोग प्रोब पढ़ते हैं और सिंगल बॉन्ड के लिए क्या लगा देंगे, ए एन ई। मेरा बात समझ में आ रहा है? तो देखो यहाँ पे भी ब्रोमो एक नंबर पे ही आके जुड़ा हुआ है। चलो फिर आगे ध्यान ध्यान देना है। ये कन्वर्सन के लिए बताइए, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा एक नंबर पे ही जुड़ेगा, लेकिन नॉर्मली कंडीशन में याद रखना है कि एक नंबर पे ही जुड़ता है। अगर कन्वर्सन में ऐसा रहेगा तो उसको देखा जाएगा। अब यहाँ पर ये रिएक्शन देखिए, इस रिएक्शन में भी देखिए इस हाइड इस कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, इस कार्बन के पास एक भी हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब ये तीनों का तीनों अनसिमेट्रिकल है। क्या है, अन अनसिमेट्रिकल। अब अनसिमेट्रिकल के बारे में आप लोग को पिछले लेक्चर में भी काफ़ी डिटेल में बताए हुए थे। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर एच टू ओ टू लिखा और एच टू ओ टू का नाम होता है हाइड्रोजन Peroxide, तो यहाँ पर भी Peroxide है और रिएक्शन एच बी आर के साथ है, इसका मतलब यहाँ पर भी एंटी मार्कोव का रूल लगेगा। तो निगेटिव पार्ट ये है, निगेटिव पार्ट को वैसे कार्बन से अटैच करना है जिस कार्बन पास हाइड्रोजन अधिक है, तो यहाँ का पाई बॉन्ड टूटेगा तो ये दोनों में कंपेयर करना है, तो इसमें जुड़ेगा बी आर माइनस और इसमें जुड़ेगा एच प्लस। तो देखो यहाँ पर रिएक्शन के बाद क्या बनेगा, तो ये रिएक्शन के बाद बन गया सी एस थ्री, ये बन गया सी, नीचे आ गया सी एस थ्री, ये डबल बॉन्ड से बदल जाएगा सिंगल बॉन्ड में और इसमें आके जुड़ जाएगा एच, तो एच जुड़ गया, यहाँ पर आ गया सी एच, इसमें जुड़ जाएगा बी आर और इस जगह पर पहले से है सी एच थ्री। अब इसका अगर I U P S C name लिखेंगे तो काउंट करना होगा वन टू थ्री और फोर, तो यहाँ पर हो गया two bromo, B R O M O bromo, यहाँ पर आ गया three methyl, M E T H Y L methyl, चार कार्बन है, चार कार्बन को हम लोग पढ़ते हैं ब्यूट, बी यू टी और सिंगल बॉन्ड के लिए ए एन ए। अब यहाँ पे ब्रोमो दो नंबर पर आ गया, तो ध्यान रखना है ये हर जगह पे फॉलो नहीं होगा, लेकिन नॉर्मली अगर इस तरह का रिएक्शन ज़्यादातर एग्जाम में पूछा है, ये अलग एग्जाम्पल हम लोग लिए हैं अलग बुक से, तो ध्यान रखना इस तरह का। तो मेन रूल को समझना है कि Peroxide प्रेजेंट रहना चाहिए और अगर Peroxide प्रेजेंट और रिएक्शन में एच बी आर ही होना चाहिए, इसके जगह पर कोई भी दूसरा आया तो ध्यान रखना है वो Peroxide उस रिएक्शन को शो नहीं करता है, ध्यान रखना है आप लोग को इस बात को। तो ये तीन रिएक्शन अभी हम लोग देख लिए इसके एग्जाम्पल में। चलिए अब और रिएक्शन को यहाँ पर देखते हैं। अब यहाँ पर ये हम लोग का चार नंबर रिएक्शन, ये पाँच नंबर रिएक्शन। वीडियो को रोकिए और रोक करके इसको बनाइए, फिर हम लोग इसको आगे देखते हैं। तो लिख लिए आप लोग। तो ये दो क्वेश्चन आप लोग को बोले थे बनाने के लिए, चार नंबर और पाँच नंबर। तो मिलाइए इसके आंसर को। अब यहाँ पर क्या आने वाला है, सबसे फर्स्ट में यहाँ पर लिखा हुआ है बेंजोइल Peroxide, मतलब यहाँ पर प्रेजेंस है Peroxide और Peroxide प्रेजेंट है तो एंटी मार्कोव का रूल लगेगा। अब एंटी मार्कोव में सबसे ज़्यादा दिक्कत स्टूडेंट को ऐसे रिएक्शन में क्या आता है कि उसको पता ही नहीं चलता है कि यहाँ पर हाइड्रोजन कितना और कार्बन कितना है। तो इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा बात नीचे में समझ लीजिए। आप लोग को बताए थे कि लाइन जिस जगह पे ख़त्म होता है वो पॉइंट सी एस थ्री होता है। यहाँ पर भी लाइन ख़त्म हो रहा है तो ये भी पॉइंट सी एस थ्री है। जहाँ पर दो लाइन आकर के मिलता है वो पॉइंट सी एच टू होता है। यहाँ पर लाइन ख़त्म हो रहा है तो ये भी सी एस थ्री है और ये भी लाइन यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है तो ये भी हम लोग का सी एस थ्री है। ध्यान रखना है कि डबल लाइन ऐसे भी हो सकता है, तो जहाँ पर भी दो लाइन दिखेगा समझना है वो सी एच टू है, जहाँ पर भी दो लाइन दिखेगा सी एच टू है। हो सकता है कि किसी जगह पर आपको तीन लाइन दिख जाए, तो तीन लाइन अगर जहाँ पर दिखेगा वो सी एच होगा और जहाँ पर चार लाइन दिखेगा वो सी होगा। तो ये थोड़ा बेसिक बात है जो हम आपको लाइव क्लास में बताए हुए थे।
फिर से आप लोग को बता दिया, अगर किसी स्टूडेंट को नहीं पता है तो वो इसको ज़रा समझना है। अगर सोचिए कि तीन लाइन कुछ इस तरीका से होता तो यहाँ पर भी एक दो तीन, तीन लाइन का मतलब होता है कि वो सी एच है। चलिए अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर दिख रहा है कि डबल बॉन्ड इस जगह पर है। अब देखना है कि बी आर को यहाँ पे जोड़े कि यहाँ पे जोड़े, ये दोनों में से किस जगह पे जुड़ेगा। तो सबसे पहले ये देखो कि डबल लाइन का मतलब होता है कि ये हम लोग का सी एच टू है, और यहाँ पर देखो कितना लाइन है, एक दो तीन चार, दो लाइन, और ये ऊपर भी डबल बॉन्ड, तो यहाँ पर टोटल चार लाइन है। चार लाइन कैसे आप लोग समझ रहे हैं ना, ये हम लोग का डबल बॉन्ड आया और यहाँ पर दो बॉन्ड आया, तो एक दो तीन चार, तो टोटल चार है। और चार को हम लोग क्या बोलते हैं, जहाँ पे चार लाइन आएगा उसको हम लोग सी कहते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर सी है। अब बताइए सिमेट्रिकल है कि अनसिमेट्रिकल। तो यहाँ पर हम लोग को दिख रहा है कि इस कार्बन के पास में दो हाइड्रोजन है, इस कार्बन के पास एक भी हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब ये अनसिमेट्रिकल भी है। तो पहला रूल तीन कंडीशन है, अनसिमेट्रिकल होना चाहिए, एच बी आर होना चाहिए और Peroxide होना चाहिए, तीनों का वैल्यूड हो रहा है, मतलब ये रिएक्शन होगा। अब देखिए यहाँ पर ये रिएक्शन होकर के क्या बनाएगा। तो रूल कहता है एंटी मार्कोनिव का कि निगेटिव पार्ट को वहाँ अटैच करना है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम अधिक है। तो हाइड्रोजन एटम अधिक है तो इस कार्बन में जा करके जुड़ेगा, तो ये पाई बॉन्ड टूटेगा तो ये डबल बॉन्ड से हो जाएगा सिंगल बॉन्ड, और इसी से आकर के बी आर जुड़ जाएगा। तो देखो यहाँ पर रिएक्शन अगर होगा तो ये रिएक्शन के बाद क्या बनेगा, तो यहाँ पर तो ये साइक्लो का कंपाउंड बन गया, ये डबल बॉन्ड हट जाएगा और इसी में आकर के जुड़ जाएगा यहाँ पर बी आर. हाइड्रोजन को दिखाते नहीं क्योंकि इसमें हाइड्रोजन छुपा रहता है। तो ये अगर रिएक्शन होगा तो रिएक्शन के बाद हम लोग का ये कंपाउंड बन जाएगा। बात समझ में आ रहा है। तो चलिए अब अगला एग्जाम्पल को देखते हैं। अगले एग्जाम्पल में भी देखिए यहाँ पर पाई बॉन्ड आ गया, पाई बॉन्ड है मतलब अनसिमेट्रिकल कंडीशन हो सकता है, चेक कर लेते हैं। एच बी आर है और यहाँ पर भी आप लोग को याद रखना है कि टू लगा देना है। क्या लगा देना है, टू। यहाँ पर भी मिसप्रिंट है, यहाँ पर भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे टू देना है, ऑक्सीजन दो गो होगा। तो इसका नाम क्या है, इसका नाम है बेंजोइल Peroxide. तो बेंजोइल Peroxide Peroxide भी है, एच बी आर भी है और अनसिमेट्रिकल है कि नहीं इसको चेक करते हैं। इस जगह पे बताइए कि कितना हाइड्रोजन है, तो एक दो तीन है, तो तीन लाइन का मतलब है कि इस जगह पर सी एच होगा। क्या होगा, सी एच। इस जगह पे देखो एक दो तीन चार, टोटल चार है, इसका मतलब इस जगह पर सी होगा। तो दोनों जगह देखो हाइड्रोजन अलग अलग है, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक भी हाइड्रोजन है, मतलब ये भी अनसिमेट्रिकल है। तो अनसिमेट्रिकल भी है, एच बी आर भी है और Peroxide भी है, इसका मतलब एंटी मार्कोनिव का रूल लगेगा। तो निगेटिव पार्ट वहाँ अटैच होगा जहाँ पर हाइड्रोजन एटम अधिक होगा, जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम अधिक होगा। तो बी आर इस कार्बन से जाकर जुड़ेगा, मतलब यहाँ पर जुड़ जाएगा और ये एच यहाँ पे आके जुड़ेगा और ये पाई बॉन्ड हट जाएगा, मतलब यहाँ से डबल बॉन्ड खत्म हो जाएगा। तो अगर ये रिएक्शन हुआ तो ये रिएक्शन के बाद क्या बनेगा, तो ज़रा यहाँ का ध्यान देना, ये तो पहले से था, यहाँ का पाई बॉन्ड हटेगा और इस जगह पर आकर के अटैच हो जाएगा क्या, इस जगह पर आकर के अटैच हो जाएगा बी आर. तो मेरे ख्याल से आप लोग को बात समझ में आ गया होगा कि रिएक्शन जो हो रहा है वो क्या बन रहा है। यहाँ पर जो ये कंपाउंड बना तो ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा टू, तो इसका नाम हो जाएगा one bromo, B R O M O, one bromo. इसका नाम हो जाएगा टू नंबर पे मिथाइल, यहाँ पर लाइन खत्म होगा और लाइन खत्म का मतलब क्या होता है सी एस थ्री, तो नाम हो जाएगा two methyl, M E T H Y L, two methyl. अब यहाँ पर ये बंद है, अब ये यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये बंद है। और आप लोग को बताए थे कि जब कोई स्ट्रक्चर क्लोज रहता है तो उसको नाम में साइक्लो लगता है, तो C Y C L O cyclo, और टोटल छः कार्बन इसमें है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसी में जुड़ जाएगा एच ई एक्स और ए एन ई, तो इसका यूपेक नेम क्या हो गया, one bromo two methyl cyclohexane. तो मेरे ख्याल से आप लोग को बात समझ में आ रहा होगा। तो ये चार नंबर एग्जाम्पल, ये पाँच नंबर एग्जाम्पल। तो जितना भी बुक में, अलग अलग बुक में जितना भी एग्जाम्पल है, हम सारे एग्जाम्पल को ले लिए हैं, ताकि केवल एन सी ई आर टी बुक ही नहीं, अगर आप लोग ए बी सी देखना चाहते हैं या कंप्रहेंसिव देखना चाहते हैं या आर्यन पब्लिकेशन देखना चाहते हैं तो वो सारे को हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं। अब यहाँ पर ये लास्ट है रिएक्शन, जरा ध्यान देना है सही तरीका से। चार रिएक्शन है, जरा समझना है। सबसे पहला देखना है कि ये अनसिमेट्रिकल है, तो हाँ अनसिमेट्रिकल है, क्योंकि इस कार्बन के पास दो हाइड्रोजन और इस कार्बन के पास एक हाइड्रोजन है, तो पहला कंडीशन तो फॉलो कर गया। दूसरा कंडीशन था कि एच बी आर होना चाहिए, एच बी आर नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर एंटी मार्कोनिफ का रूल नहीं लगेगा, ठीक। और तीसरा कंडीशन कि यहाँ पे Peroxide होना चाहिए, यहाँ लिखा है नो Peroxide, नो Peroxide मतलब यहाँ पे Peroxide भी प्रेजेंट नहीं है। तो एक तो Peroxide प्रेजेंट नहीं है, यहाँ पर एंटी मार्कोनिफ का रूल फॉलो नहीं होगा। अच्छा ये बताना है कि अगर एंटी मार्कोनिफ नहीं लगेगा तो क्या ये रिएक्शन होगा कि नहीं होगा, तो होगा तो ज़रूर। यहाँ पर अब एंटी मार्कोनिफ नहीं लग करके मार्कोनिफ का रूल लगेगा। तो मार्कोनिकोव का रूल क्या कहता है कि निगेटिव पार्ट को वहाँ पर अटैच करना है जहाँ पर हाइड्रोजन एटम की संख्या कम होती है। जरा ठीक से ध्यान दो, अगर इसका यूपीएससी नेम लिखना चाहते हैं तो हम लोग क्या लिखते हैं, वन और टू, तो नाम हो जाता है one chloro, C H L O R O chloro. दो नंबर कार्बन को हम लोग इथ पढ़ते हैं और डबल बॉन्ड आ गया तो यहाँ पर लग जाएगा ई एन ई, तो वन क्लोरो इथीन। अब इसके रिएक्शन करवाना है, तो ये हम लोग का हो गया पॉजिटिव पार्ट और ये हम लोग का हो गया निगेटिव पार्ट। अब बताओ कि आयोडीन कहाँ जुड़ेगा। आप लोग इसको बना सकते हैं, वीडियो को रोकिए और रोक करके इसको बनाने का कोशिश कीजिए। देखिए यहाँ पर ये जो क्लोरो है, यहाँ पर जो ये आइडो है, तो ये आइडो कहाँ पे जुड़ेगा, तो आइडो सबसे पहला तो ये मार्कोनिफ का रूल लगेगा। तो मार्कोनिफ का रूल ये कहता है कि नेगेटिव पार्ट को वहाँ पर अटैच करना है जिस कार्बन के पास हाइड्रोजन एटम की संख्या क्या हो, कम हो। तो हाइड्रोजन एटम की संख्या कम हो तो यहाँ पर का पाई बॉन्ड टूटेगा, ये आयोडीन यहाँ जुड़ जाएगा और ये हाइड्रोजन यहाँ जुड़ जाएगा। तो जरा बताइए रिएक्शन के बाद क्या बनेगा। रिएक्शन के बाद बन जाएगा C S three, C S two से सी एस थ्री हो जाएगा, ये डबल से सिंगल हो जाएगा, यहाँ पर पहले से सी एल है और इसी में आकर अटैच हो जाएगा आयोडीन। आ रहा बात समझ में, ध्यान रखना है। ये बिहार इंजीनियरिंग में पूछा हुआ क्वेश्चन है, 2014 के बिहार इंजीनियरिंग में रिएक्टेंट दिया हुआ था, प्रोडक्ट बताना था, चार ऑप्शन वहाँ पे दिया हुआ था और ऑप्शन ये सही होगा। ध्यान रखना है कि नो Peroxide मतलब Peroxide प्रेजेंट नहीं है, पहला कंडीशन, और दूसरा यहाँ पर कि एच बी आर ने यहाँ पर एच आई है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए अब इसका नाम क्या हो सकता है, तो काउंट कर लेंगे वन और टू, तो अल्फ़ाबेटिक में पहले आइडो आएगा कि पहले क्लोरो आएगा, पहले सी या पहले आई, तो पहले हम लोग का सी आएगा तो नाम होगा वन क्लोरो, वन क्लोरो, उसी तरह हो जाएगा one I O D O iodo, दो नंबर कार्बन तक है तो यहाँ पर इथ और सिंगल बॉन्ड के लिए लग जाएगा ए एन ए। तो ये प्रोडक्ट हम लोग का बन गया। क्या आप लोग का सही बन रहा है? अगर सही बन रहा है तो समझिए कि आप लोग समझ रहे हैं, और नहीं तो एक बार फिर से रिवीजन करना है। बात समझ में आ रहा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो हम लोग पढ़ रहे हैं। ध्यान रखना है कि एग्ज़ाम में क्वेश्चन जो है, एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आता है वो बहुत ज़्यादा हार्ड रिएक्शन नहीं आता है। होता क्या कि रिएक्शन देखते ही स्टूडेंट का हालत ख़राब हो जाता है। तो ध्यान रखना है कि रिएक्शन ईजी है, बस थोड़ा समझना है और थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है। जैसे मैथ में प्रैक्टिस करते हैं तो अगर आप लोग आधा घंटा भी रिएक्शन के लिए निकालिएगा तो काफ़ी रिएक्शन अभी हम लोग पढ़ेंगे और बहुत अच्छे तरीक़ा से सीखेंगे। एक भी रिएक्शन आप लोग को दिक्कत नहीं होने वाला है। डेली क्लास अब ध्यान रखना है कि डेली अपलोड होगा वीडियो और रिकॉर्डेड ही चलेगा। लाइव क्लास में थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि उसमें क्या होता है कि ज़्यादा डिटेल में नहीं जा पाते हैं। यहाँ पर क्या होगा कि ज़्यादा डिटेल में भी जाएंगे और अच्छे तरीक़ा से क्लियर भी रहेगा। चलिए इस रिएक्शन को बताइए कि इसमें क्या होगा। सबसे पहले एच बी आर है तो एंटी मार्कोनिव का रूल है। दूसरा बात यहाँ पर ये देखिए कि ये भी अनसिमेट्रिकल है, लेकिन इतना के बाद भी यहाँ पर एंटी मार्कोनिव नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। यहाँ पर Peroxide भी नहीं लिखा है और ना ही कोई कंपाउंड लिखा है। तो जब तक Peroxide लिखा नहीं रहेगा तब तक समझना ये मार्कोनिफ में जाएगा। अच्छा, मार्कोनिफ में रिएक्शन एच बी आर के साथ भी होता है, एच सी एल के भी साथ होता है, एच एफ के साथ नहीं होता है। ध्यान रखना, एच एफ एक ऐसा है जो ना तो मार्कोनिफ को दिखाता है ना ही एंटी मार्कोनिफ को दिखाता है। चलिए इसके रिएक्शन को देखिए, यहाँ पर रिएक्शन के बाद क्या बनने वाला है। यहाँ का अगर सिग्मा बॉन्ड और ये पाई बॉन्ड है तो सिग्मा और पाई बॉन्ड में क्या होगा कि ये पाई बॉन्ड टूटेगा तो बी आर को यहाँ पर अटैच नहीं करेंगे, बी आर को यहाँ पर अटैच करेंगे जिसमें कम होगा। तो देखिए यहाँ पर रिएक्शन के बाद ये क्या बनेगा, ये बन जाएगा सी एस थ्री, ये हम लोग के पास में पहले से है सी एच टू है ना, उसके बाद यहाँ नीचे लिख दे रहे हैं हम सी एच, आप लोग सीधे में लिख लीजिएगा। यहाँ पे डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, हाइड्रोजन यहाँ पर जुड़ जाएगा सी एस थ्री और इसी में आकर के अटैच हो जाएगा बी आर, ठीक है। अगर इसका U P S C name लिखेंगे तो वन टू, इधर से काउंट करेंगे, इधर से करेंगे तो एक दो तीन नंबर पे आएगा, तो इधर से कर लेंगे एक दो, काउंट कर लेते हैं ज़रा इसको, और इसका यू पी एस नेम भी हम लोग लिख लेते हैं। तो वन टू थ्री और फोर, तो नाम हो जाएगा two bromo, B R O M O, two bromo. चार के लिए हम लोग ब्यूट लिखेंगे और सिंगल बॉन्ड के लिए ए नहीं लगा देंगे।
तो मेरे ख्याल से आप लोग को समझ में आ रहा होगा। चलिए अब इस रिएक्शन को देख के बताइए इसमें मार्कोनिफ का रूल लगेगा या एंटी मार्कोनिफ का रूल लगेगा। चलिए देखिए और ज़रा सोच लीजिए अपने बारे में कि इसमें मार्कोनिफ का रूल लगेगा या एंटी मार्कोनिफ। चलिए अब हम लोग बताते हैं। सबसे पहला कंडीशन आप लोग को ये लग रहा होगा कि इसमें मार्कोनिफ का रूल लगेगा, तो जानिए इसमें मार्कोनिफ का भी रूल नहीं लगेगा और एंटी मार्कोनिफ का भी रूल नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए ये सिमेट्रिकल है। ये क्या है? सिमेट्रिकल। इस कार्बन के पास अगर एक हाइड्रोजन है तो इस कार्बन के पास भी एक हाइड्रोजन है, तो इसमें कोई रूल ही नहीं लगेगा। ये पाई बॉन्ड टूटेगा, हम कहीं पर भी सी एल को जोड़ सकते हैं और कहीं पर भी एच को जोड़ सकते हैं। मेरा बात समझ में आ रहा है आप लोग को? ज़रा ध्यान दीजिए सही तरीका से। हम क्या बताना चाह रहे हैं कि ये हम लोग का दोनों तरफ जो ये सिग्मा बॉन्ड और ये हम लोग का पाई बॉन्ड, तो दोनों तरफ कार्बन हाइड्रोजन बिल्कुल सेम है, तो ये हम लोग का है सिमेट्रिकल। ये हम लोग के लिए सिमेट्रिकल, और सिमेट्रिकल के लिए कोई रूल ही नहीं है, बस ये पाई बॉन्ड तोड़ना है, एक बॉन्ड यहाँ खाली होगा, एक बॉन्ड यहाँ खाली होगा। आपको जहाँ माने वहाँ हाइड्रोजन लगा दीजिए और जहाँ माने वहाँ क्लोरीन लगा दीजिए, कोई रूल नहीं है। तो चलिए यहाँ पर बना रहे हैं, ये हो जाएगा सी एच थ्री, ये हो जाएगा सी एच, यहाँ पर हम हाइड्रोजन जोड़ देते हैं तो सी एच टू हो जाएगा सिंगल बॉन्ड, इसमें हम जोड़ देते हैं सी एल को और यहाँ पर लास्ट में अटैच हो गया सी एच थ्री। आ रहा है मेरा बात समझ में? तो C S three, C S three दोनों तरफ था तो वो पहले से है। ये हाइड्रोजन को हम यहाँ जोड़ दिए, इस क्लोरीन को यहाँ जोड़ दिया। आप चाहते हैं तो इस क्लोरीन को यहाँ भी जोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और मेरे ख्याल से आप लोग उसका यूपीएससी नेम लिख लीजिएगा। चलिए इस रिएक्शन को बताइए, इस रिएक्शन में क्या होगा। ये सबसे लास्ट रिएक्शन है आज का, ज़रा ठीक से सोच के बताइए। बताइए ये रिएक्शन अगर होगा तो यहाँ पर कौन सा प्रोडक्ट बनेगा। तो सबसे पहले बात आप लोग ये जान लीजिए कि यहाँ पर भी पाई बॉन्ड है, यहाँ पर भी पाई बॉन्ड है, लेकिन इस पाई बॉन्ड और इस पाई बॉन्ड में डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर जो पाई बॉन्ड है वो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है और यहाँ पर जो पाई बॉन्ड है वो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है। मतलब कि बेंजीन जो होता है वो एरोमेटिक कंपाउंड होता है, एरोमेटिक होता है, इसमें रेजोनेंस बनता है। आप लोग को पता होगा कि बेंजीन में एक के बाद एक डबल बॉन्ड है, ये बेंजीन है, ये हम लोग का क्या है, बेंजीन। अगर हम लोग इसको ऐसे भी दिखाएंगे तो भी सही है, ये पाई बॉन्ड यहाँ दिखा दे, यहाँ दिखा दे, यहाँ दिखा दे, एक के बाद एक होना चाहिए। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, याद रखना है। बेंजीन का जो ये पाई बॉन्ड होता है ये स्ट्रॉन्ग होता है, ये क्या होता है, स्ट्रॉन्ग। और अगर स्ट्रॉन्ग रहेगा तो ध्यान रखना है कि ये पाई बॉन्ड नहीं टूटता है। ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि यहाँ का पाई बॉन्ड तोड़ के यहाँ हाइड्रोजन जोड़ देना, यहाँ पे बी आर जोड़ देना, याद रखना है ये रिएक्शन ही नहीं होगा, लिख देना है नो रिएक्शन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, आप किसी से भी पूछ सकते हैं, काफ़ी कन्फ्यूजन में आ जाएगा और ज़्यादातर स्टूडेंट का टीचर भी बना देता है, कुछ ना कुछ रिएक्शन करवा देता है। तो ध्यान रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि बेंजीन का जो पाई बॉन्ड होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है। अभी स्ट्रॉन्ग क्यों होता है? क्योंकि इसमें रेजोनेंस होता है। रेजोनेंस क्या होता है तो ये हम लोग कल सीखने वाले हैं। आ रहा बात समझ में? कल हम लोग सीखेंगे कि रेजोनेंस क्या होता है और रेजोनेंस के कारण क्यों स्टेबिलिटी इंक्रीज कर जाता है, स्टेबल हो जाता है। तो ध्यान रखना है कि जहाँ पर एरोमेटिक आ जाएगा, ये एरोमेटिक क्या होता है कल भी देख लेंगे। वैसे ये तो अलेवन का है, लेकिन यहाँ पर समझना होगा क्योंकि और भी रिएक्शन में इसका यूज पड़ेगा। तो कल के लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं कि रेजोनेटिंग क्या होता है, रेजोनेंस क्या होता है, रेजोनेंस हाइब्रिड किसे कहते हैं, वो सबको हम लोग डिटेल में सीखेंगे। तो आज का क्लास हम लोग का यहाँ पे क्लोज होता है। एंटी मार्कोनिफ रूल क्या है ये समझ लिए, इसी को हम लोग Kharasch rule कहते हैं। और आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि इसको हम लोग Peroxide Effect क्यों कहते हैं, क्योंकि एंटी मार्कोनिफ लगता ही है किसमें, Peroxide में। अच्छा एक बात और समझ लीजिए, लास्ट में, लास्ट में ये बात जान लीजिए, आपके दिमाग में ये क्वेश्चन उठ सकता है कि एच बी आर, ये जो एंटी, ये जो एंटी मार्कोनिफ का रूल है, ये केवल एच बी आर में ही क्यों लगता है, है ना। याद रखना है, इसके बारे में ज़रा समझ लीजिए। होता क्या है कि H F, H C L और एच आई और यह इवन एच टू ओ, ये सारा जो रिएक्शन करता है, ये रिएक्शन तब करता है, ये सारा रिएक्शन जो होता है ये इंडोथर्मिक होता है, इंडोथर्मिक। और ये जो एच बी आर होता है, ये एच बी आर जो रिएक्शन करता है ये करता है एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक में क्या मतलब इसका, एक्सोथर्मिक को हम लोग हिंदी में कहते हैं उष्माक्षेपी और इसको बोलते हैं उष्माशोषी। उष्माशोषी में ऊर्जा लगता है, एनर्जी लगता है, और एक्सोथर्मिक, एक्सो मतलब होता है बाहर, तो ध्यान रखना एक्सोथर्मिक में एनर्जी बाहर निकलता है। तो होता क्या है कि एच बी आर के साथ रिएक्शन करने के लिए किसी एनर्जी का, एक्स्ट्रा एनर्जी का आवश्यकता नहीं होता है, केवल सनलाइट या केवल लाइट के प्रेजेंस में ये रिएक्शन कर लेता है, कोई एक्स्ट्रा एनर्जी देने की आवश्यकता नहीं है। और रिएक्शन जब करता है तो काफ़ी एनर्जी रिलीज होता है, तो जब काफ़ी एनर्जी बाहर निकलता है, इस कारण से इसको हम लोग इंडोथर्मिक कहते हैं। लेकिन ये सब एंटी मार्कोनिफ को क्यों नहीं दिखाता है, क्योंकि यहाँ पर Peroxide के प्रेजेंस में जब ये रिएक्शन होता है तो इसको काफ़ी एनर्जी बाहर से देना होता है। तो ये सारा जो रिएक्शन है, ये सारा जो रिएक्शन है ये इंडोथर्मिक रिएक्शन है। तो इंडोथर्मिक का मतलब होता है कि इसमें काफ़ी एनर्जी लगेगा, तो इस रिएक्शन को करवाने में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी चाहिए और इस रिएक्शन को करवाने के लिए एनर्जी नहीं चाहिए, इसलिए एंटी मार्कोनिफ का रूल केवल एच बी आर ही दिखाता है, ये सारा कंपाउंड एंटी मार्कोनिफ के रूल को नहीं दिखाता है। तो ये काफ़ी स्टूडेंट के दिमाग में क्वेश्चन रह जाता है। कुछ टीचर लोग भी समझते हैं, हैं कि वो रटवा देते हैं स्टूडेंट को कि एच बी आर के साथ रिएक्शन होगा, इसके साथ रिएक्शन नहीं होगा, पर आप ये रीजन भी जान लीजिए कि ये सारा इंडोथर्मिक रिएक्शन है, मतलब इसमें काफ़ी एनर्जी चाहिए, इस कारण से ये रिएक्शन नहीं हो पाता है अपने आप, और ये रिएक्शन अपने आप कर लेता है। तो चलिए आज का लेक्चर यहाँ पे कंप्लीट होता है। अभी तक हम लोग इस चैप्टर में टोटल आठ लेक्चर को कर चुके हैं, ये आठवां नंबर लेक्चर है। कल हम लोग नाइन नंबर लेक्चर को पढ़ेंगे जिसमें रेजोनेंस के बारे में पढ़ेंगे। आप लोग सही तरीका से फेयर कर लीजिए और ये सारा चीज़ रियल केमिस्ट्री यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में दिया हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट पहले के लेक्चर को नहीं देख पाए वो पहले के लेक्चर को देखे, प्लेलिस्ट में सिलसिलेवार ढंग से शुरू से दिया हुआ है। जो स्टूडेंट का पहले छूट भी गया है तो वो भी उसको देख सकते हैं। आ रहा बात समझ में? चलिए आप लोग रिवाइज कीजिए। आज का क्लास यहाँ पे कंप्लीट होता है। Thank you.